महाराश्ट में नासिक के बाद सोलोपुर प्याज को बाजार के रूप में जाना जाता है क्योंकि ये मराटवाड़ सही पश्चिमी महाराश्ट में किसानों के लिए सुवीदर जनक बाजार है इसलिए वहानों की कतारे बनी रहती हैं इस समय खरीव सीजन में लाल प्याज की आवग बड़ी मातरा में हो रही थी इसके अलावा प्याज सीजे सोलपूर बजार में पेश किया जा रहा था क्योंकि कीमत भी स्थिर हैं लेकिन उसी समय रिकॉर्ड आवकें के साथ प्याज की कीमत का गणित गड़ बढ़ा गया दो दिन पहले तीन दिन की छुट्टी के बाद यहां सिद्धेश्वर क्रिशी उपज मंडी समीती में 71,000 प्याज पहुँचा नतीज सन कीमत 250 उर्पे गिर कर 200 उर्पे हो गई थी बरतमान में खरीफ प्याज की कटाई जोर उपर है प्याज की कीमत अधिक होने के कारण किसान निकाले गए प्याज को बेचनी के लिए उच्चुक है नतीजा ये रहा कि शनिवार को बजार समीती के सामने 700 वाहनू की कतारे लग गई जिससे किसान को परिशानी का सामरा करना पड़ा था आमदनी बढ़ने के बजाए ये 200 रुपे से घटकर 200 रुपे रह गई सोलपूर बजार समीती में प्याज उस्मानाबाद, परांडा, पंधरपूर, माधा, आदी से आती है नए साल से पहले यहां मंडी समीती में 30 से 35,000 पिंटल प्याज की आवक आ रही थी लेकिन अब नए प्याज की कटाई भी शुरू हो गई है साथ ही सिदेश्वर यात्रा के चलते मंडी समीती लगातार 3 दिन तक बंद रही थी इसलिए शनिवार को आवक में अचानक इजावा हो गया आवक दो गुनी होने से रेट में भी कमी आई है इसलिए देखना होगा कि 700 रुपे प्रती कविंटल की कीमत वाली प्याज सीदे 1500 रुपे प्रती कविंटल पर बेचे जाने के बाद किसानों का आगे क्या कदम होगा मराठवाडा और पच्चिमी महराष्ट में मौसम विभाग ने बे मौसम बारिश की चेताबनी दी है बादल चाय रहने से किसानों की चिंता बढ़ गई है लेकिन रविवार की रात उस्मानाबाद, परांडा और बर्सी इलाकों में भारी बारिश हुई जिसकी बज़ा से कई जगा कटी हुई प्याज खराब होगे अचानक हुई बारिश ने प्याज की फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुचाया है जिससे कई किसानों को लाखों का नुकसान भी हुआ है ग्यूर रिपोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी